हाई गाईस वेलकम तो जटपट किचन रेसिपीज आई होप यू आर अल गूड आज हम बनाएंगे एक बहुत ही ज़्यादा और हट के रेसिपी जिसको हम बनाएंगे सिंपली एक गोभी से बहुत ही ज़्यादा मज़िदार बनकर तयार होगी गाईस और यह मेरी पर्सनल फ चुरू करते हैं सो इसके लिए यहां आप देख सकते हैं मैंने एक गोभी लिया है गोभी को मैंने बहुत ही अच्छे से वाश कर लिया है और इसको अब हम कर लेंगे एक ग्रेटर के मज़द से ग्रेट सो यहां आप देख सकते हैं मैंने अमारे गोभी को बहुत ही सो मैं यहां around 1 teaspoon के असपास डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डाल लीजेगा और नमक डालने के बाद हम इसे अच्छे से mix कर लेंगे ऐसा guys हम इसलिए कर रहे हैं क्यूंकि अगर हम जब नमक डाल देंगे तो यह पानी छोड़ देगा और हमें excess पानी को निकालना है सो इसे अच्छे से mix करने के बाद हम इसे एक plate से ढख देंगे और for around इसे 10 minutes के लिए छोड़ देंगे rest होने के लिए सो after 10 minutes मैंने एक empty bowl ले लिया है और इसमें अब मैं एक cotton का कपड़ा यानि मलमल का एक कपड़ा में इसमें बिचा दे रही हूँ सो इसमें अच्छे से कपड़े को बिचा देने के बाद मैं इसमें हमारे grated गोभी और नमक जो हमने मिला के रखा था वह मिश्रन को में इसमें डाल दे रही हूँ और इसे अब हम चारो तरफ से अच्छे से फोल्ड कर लेंगे जैसे हम पोठली बनाते है just like that हम इसे भी अच्छे से घूमा के अच्छे से मोड लेंगे और इसका हम ऐसे थोड़ा प्रेस करके चीप चीप के हम इसका एक्सेस पानी ड्रेन कर देंगे यहां आप देख सकते हैं मैं प्रेस कर रही हूं तो इसमें से एकसेस पानी निकल रहा है हम जब इसके कोफटेस बनाएंगे तो उसमें अगर पानी रहेगा तो कोफटेस हमारे फट जाएंगे इसका एकसेस पानी निकल चुका है और वापस इसी बॉल में हम हमारे पोटली को ओपन करके रख देंगे अब हम इसमें एट करेंगे बाकी के इंग्रेडियंस तो इसमें मैं एट करी हूं दो आलू जिसको मैंने अच्छे से उबाल लिया था मीडियम साइस के आलू थे उसको मैंने अच्छे से उबाल लिया था और साथ ही मैं यहाँ दूसरा चमज भी एट कर दे रही हूँ बेशन का सो अच्छे से बेशन एट करने के बाद मैं यहाँ एट कर देंगे कसूरी मेथि को भी हम अच्छे से हादों से कर देंगे साथ ही गाइस अगर नमक कम बेसी हो तो आप अपने स्वात के अकोर्डिंग डाल देजेगा मैं थोड़ा तिखा काना पसंद करती हूँ तो मैं यहां और थोड़ा नमक डाल दे रही हूँ और साथ ही मैं 1 टीस्पून रैट चिली पाउडर डाल दे रही हूँ 1 टीस्पून गरम मसाला एक तिहाई चोटी चमच हम इसमें डाल देंगे काली मिर्श की पाउडर और साथ ही 1 टीस्पून हल्दी पाउडर सबी चीजे बाउल में अच्छे से जाने के बाद हम इसे बिलकुली अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहे तो हातों के मदद से भी इसे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं सो इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें म rent कर देंगे स्कुल्ण कटी धन्या की पती इसे कहर ना और अब इसके हम सई नौर्मल जैसे हम कोफ्तेस बनाते है उसी टाइब के हम इसके बौल बना कर यकर कर देंगे कोफ़तेस के साइज आपके उपर है आपको छोटे बनाने तो आप छोटे बनाएए बड़े बनाने हैं तो बड़े बनाएए मैं यहाँ इतनी क्वांटिटी के लिए रही हूँ और मैं सेम इसी वे में सारे बॉल्स को बनाकर तयार कर दूँगी सो यहां आप देख सकते हैं मैंने सभी बॉल्स को बना कर तयार कर लिया है यह बहुत ही जादा अच्छे लग रहे हैं हमारे कोफते सो चलिए गाइस अब हम इसे फटाक से फ्राइ कर लेते हैं सो फ्राइंग के लिए मैंने यहां पर पहले से ही ओयल गरम होने के लिए छोड़ दिया था यहां पर मैं रिफाइन ओयल यूज कर रही हूँ और तेल भी हमारा अच्छा खासा गरम है याद रखी का गाइस तेल आपका जादा गरम नहीं होना चाहिए सो यहां आप देख सकते हैं तेल हमारा अच्छा से धुआ छोड़ रहा है तो इसमें हम एक एक करके हमारे कोफ्तो उसको एड़ कर देंगे सो मीडियम लो करके हम इसे अच्छा से टर्ण करके फॉर अराराउंड 5-6 मिनिट अच्छा से इसे फ्राइ कर लेंगे सो कुल 5-6 मिनिट हो चुके है और यह आप देख सकते हैं यह कितनी अच्छे से यह फ्राइ हो चुकी है यह देखकर ही मारूम पड़ यह जली भी नहीं है और परफेक्ली कुक भी है गाईस सेम इसी वी में आपने फ्राइ कर लेना है सो यहां मैं आपको कोफ्तोस को दिखा देती हूँ यह आप देख सकते गाईस इसकी टेक्श्चर यह जरा सा भी टूटी नहीं है इसलिए हमने स्टार्टिंग में इसका एक्सस पानी ड्रेन कर लिया था अगर आप वुछ पानी बनाते तो कोफ्तेस तेल में डालते साथ व आप जरूर से पानी ड्रेन कर लिजेगा और यह आप देख सकते यह फट नहीं रहे और विल्कुली अच्छी से क्रिस्पी फ्राइब हो चुके हैं सो सेब इसी वे में हम सभी कोफ्तोस को तल के निकाल लेंगे सो गाइस हमारे सभी कोफ्तेस फ्राइब होकर तयार हो चुके हैं यह बहुत ही ज्यादा अच्छे लग रहे गाइस और इसका टेस्ट ऑस्सम है इस पॉइंट पर भी आप इसे टी टाइम स्नेक्स सर्फ कर सकते हैं सो यह टू इन वन रेसिपी है आप इसको ग्रेवी लगा कर यू जिसमें मैंने सभी कोफ्तोस को फ्राइब किया था जस्ट बात इतनी है कि मैंने एक्सेस ओल को निकाल दिया था और यहां पर मैं एराउंड 3 टेबल स्पून मैंने अच्छे से हीट कर लिया है और को सो इसमें हम डाल देंगे 1 टी स्पून जीरा जीरा डालते साथ ह देंगे तीन लॉंग दो बड़ी इलाइची और एक दालचीनी का स्टीक है यह आप देख सकते इसको भी हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से कड़कने के लिए छोड़ देंगे सो आफटर वन और देर मिनिट के बाद ही हमारा अच्छे से कड़क चुका है सो इसमें अब हम डाल देंगे प्याज दो प्याज थे गाईस मीडियम साइज की इसे में ऐसे छोटा-छोटा छॉप कर लिया है अच्छे से हम प्याज को फ्राइ कर लेंगे याद रखिएगा अब यह प्याज को ओवर फ्राइड नहीं करना है हमेशा की तरह सो जब हमारा प्याज हलका गोल्डेन ब्राउन हो जाए तब हम उसमें वान बन टीबल स्कूल लैसन अध्रक का पेस्ट डालने के बाद भी हम इसे बिल्कुल ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे फोर अ अधिन के लिए छोड़ देंगे आफ्टर ट्री मिनिट्स टमाटर आलमस्ट गल चुका है गयाज तो इस फॉइंट पर हम हमारे सारे पाउडर स्पाइस को हम इसमें अध्र चिली पाउडर थे तीज़़ पाउडर हाफ ए टीज़़वली पाउडर थनिय पाउडर और साथ ब्लैक पिपड यानि काली मिर्च की पाउडर इसे अब ढग देंगे और इसे लो मीडियम फ्लेम करके इसे फॉर आराउंड टू मिनिट अच्छे से बूनने के लिए छोड़ देंगे और यहां आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा है और अच्छे से सर्फेस आउट हो चुका है यानि मसाले भी हमारे अच्छे से भून चुके है इसे एक बार हम चला लेंगे और साथ ही हम इसमें एड कर देंगे कसूरी मेथी डालने के बाद भी हम इसे अच्छे से एक बार चला लेंगे और अब आती है बारी हमारे कोफ्तोस को अच्छे से इसमें इन करने की तो यहां आप देख सकते हैं कि मेरे कोफ्तेस के नंबर थोड़े कम हो चुके है क्योंकि मैंने थोड़े कोफ्तेस को निकाल कर एक साइड रख दिया है वो मैं टी टाइम स्नैक्स के तौर पर उसे में खाऊंगी कोफ्तेस डालने के बाद गाइस हमें इसे बेसी नहीं चलाना है ने तो कोफ्तेस हमारे तूट सकते है तो इसे हम जस्ट हलके हातों से जस्ट हलका इसे चला देंगे कोफ्तेस डालने के बाद भी हम इसे अब बेसी नहीं पकाएंगे फॉर एराउन वन मिनिट धर देंगे और इसे लो मीडियम करके अच्छे से पका लेंगे तो कुल एक मिनिट हो चुकी है और आज की हमारी डिलिशेस सी रेसिपी भी बनकर तयार हो चुकी है गाईस खुश भूए बहुत ही ज़्यादा खतरना का रही है गाईस और यह देखकर भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है इसे जस्ट हम हलके हाथों से एक बर फिर से चला देंगे और इसके गार्णिश के लिए आप कुछ भी इसके उपर डाल सकते हैं प्रेश क्रीम डाल सकते हैं क्रीम अभी मेरे पास अवेलबल नहीं है घर पर सो मैं इसके गार्णिश के लिए आज सिंप्ली इसके उपर धन्यापती स्प्रिंकल कर दे रही हूं अब मैं आपको दिखा देती हूं यह बनकर कैसे तयार हुए गाइस यह आप देख सकते हैं कौफ्टेश के टेक्श्र कितने मस्ट लग रहे और यह आप देख सकते हैं ग्रेवी की टेक्श्र बहुत ही ज्यादा मस्ट बनकर तयार हुई है I hope guys सो चलिए अब हम इसे फटक से प्लेट आउट कर लेते हैं आज की हमारी जबर्दस सी अनोखी सी रेसिपी बनकर तयार हो चुकी है बहुत ही जादा टेस्टी बनकर तयार हुई है I hope आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी अब मैं इसे आपको तोड़ के दिखा देती हूँ So ये आप देख सकते हैं इसका टेक्शर अंदर से भी कितना कमाल का है Imagine कीजिए कि आप इसे नान या रोटी पराटे के साथ इसे आप खा रहे होगी ये कितनी टेस्टी लगीगी खाने में आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी गाइस एक गोभी से जज्ट मैंने आज का रेसिपी क्रियेट करने का कोशिश किया है I hope आपको आइडिया भी अच्छा लगा होगा चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर दिजेगा वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज गाइस लाइक कर जीजेगा शेयर वित यूर फैमली और फ्रेंज अगर कोई क्यूरी हो तो कमेंट सेक्शन में लिखके जरूर पूछिएगा गाइस मैं जरूर रिप्लाइ दूंगी अधर आधर टोड़ वाजिए थाइग बाइए